Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है प्यारे बचो उसमें हम discuss करेंगे Worksheet No. 48, 4 Class 10th, Social Science की बचो ये Worksheet है, जो आपके लिए 21st of December 2021 के लिए schedule की गई है आज की जो Worksheet है प्यारे बचो उसमें हम chapter हमारा है Manufacturing Industries ठीक है उसी को continue करते हुए Iron and Steel Industry और Aluminium Smelting के बारे में पढ़ेंगे So Worksheet चू करने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की notification वो समय से मिल जाए So देखे, क्या दिया गया है आज की Worksheet में पिछली Worksheet में हमने Sugar Industry के बारे में पढ़ा, ठीक है हमने JOOT के बारे में भी पढ़ा था So इस Worksheet में हम जो Heavy Industry होती है और आप कह सकते हो कि Basic Industry जो है उसके बारे में जानेंगे Iron and Steel Industry और वो जो Industry है वो क्यों Important है वो हम समझेंगे So Iron and Steel Industry, the Iron and Steel Industry is the basic industry since all the other industries Heavy, Medium and Light depend on it for their machinery, देखे, जो Iron and Steel Industry है इसको हम Basic Industry कहते हैं, क्यों कहा जाता है इसको Basic Industry? क्योंकि बाकि जितनी भी Industry है, चाहे वो Heavy है, Medium है, Light है कोई भी Industry है, उसमें छोटी मोटी मशीनों की जरूरत तो पड़ती है और वो मशीने किस से बनेगी, वो मशीने बनेगी Iron से, Steel से इसलिए जो Iron and Steel Industry है, उसको Basic Industry कहा जाता है क्योंकि ये एक तरह से Raw Material प्रोवाइड करती है बाकि Industries को ठीक है, तो इसलिए Iron and Steel Industry वो एक Basic Industry है for the other industries. Now, Iron Ore and Coking Coal and Limestone in the ratio 4.2.1 is required for this industry. Iron Ore जो है, वो 4 पार्ट चाहिए, Coking Coal जो है, वो 2 पार्ट जो है, वो 1 पार्ट चाहिए, इसमें Limestone, इस अंडिस्ट्री की ये requirement है. In the year 2016, with 95.6 million tons of steel production, India ranked 3rd among the world crude steel producers. Year 2016 में, India ने लगबग 95.6 million tons जो है steel का production किया था, और तीसरे नंबर पर था ये, ठीक है, इसके अलावा, largest producer है ये sponge iron का, ठीक है? So, most of the public sector undertaking market their steel through Steel Authority of India Limited, जो आप कह सकते हो, कि mostly जो public sector है, वो अपना जो steel है, उसको Steel Authority of India के माध्यम से sale करते हैं, clear? जो हम क्या कहते हैं? Steel Authority of India Limited, तो इस ये जो है, एक तरह से, आप कह सकते हो, stamp mark है, जो steel है, उसको बेचने के लिए, उसके बाद है, चोटा नागपुर प्लेटू region has the maximum concentration of iron and steel industries, it is because, चोटा नागपुर प्लेटू, वहाँ पर maximum concentration है, सबसे ज़्यादा लोहा और जो steel है, वो उसके industries है, उसके कुछ कारण है, first है low cost iron ore, तो वहाँ पर जो ore है, वो low cost में मिल जाता है, जो की अच्छी quality का है, high grade raw material in proximity, high grade raw material मिल जाता है, cheap labor मिल जाती है, और local market मिल जाती है, ठीक है, तो इसलिए वहाँ पर इनकी concentration जो है, वो क्या है, ज्यादा है, उसके बाद, next देखे, कुछ reason भी रहे हैं, जिसके कारण जो इंडिया में, जो ये industry है, ये बहुत ज्यादा potential से grow नहीं कर पाई है, और अगर हम बात करें, तो जो steel का production है, और कितना उसकी खपत है, किसी भी country में, कितनी production है, कितनी उसकी खपत है, इस से एक किसी भी country के development का पता चलता है, कि कोई country कितनी develop कर रही है, ठीक है, क्योंकि देखो, अगर किसी country में industrialization ज्यादा बढ़ता है, रोजगार ज्यादा के लिए जो संसादन है, वो अपलब्द कराए जाते हैं, तो उसमें steel कहीं न कहीं iron और steel का रोल रहेगा, क्योंकि ये basic industry है, तो उसे पता जलता है कि कोई देश जो है, वो कितना develop कर रहा है, ठीक है, 1950 में कि जो century थी, उसमें क्या था, 1950 का अगर हमें एराद देखें, तो उसमें क्या है कि भारत और चीन ने लगबग एक समान जो है, एक quantity में लगबग steel का production किया था, लेकिन आज अगर हम चाइना की बात करें, तो वो सब स्टील का सबसे बड़ा producer है, जबकि अगर हम उसका जो consume वाला अगर percentage देखें, तो अगर स्टील की जो खपत देखें, वो भी चीन में सबसे ज्यादा है, तो इसी तरह डवलपमेंट भी चीन में सबसे ज्यादा है, ठीक है ना, तो इस तरह से इसकी खपत और इसका production किसी भी देश का जो है, एक scale है उसके डवलपमेंट का, अब reason क्या रहे हैं, जिसके कारण है, जो steel industry है, वो full potential इंडिया में डवलप नहीं कर पाई, high cost and limited availability of cooking coal, ठीक है, cooking coal जो है, high cost और उसके limited availability के कारण, lower productivity of labor, labor जो है उनके lower productivity के कारण, irregular supply of energy and poor infrastructure, इसके कारण जो है, full potential से ये grow नहीं कर पाई, अब हम बात करेंगे, aluminium smelting के बारे में, aluminium smelting is the second most important metallurgical industry in India, तो aluminium smelting जो है, वो आप कह सकती हूँ कि second most, जो है, क्या है, metallurgical industry है, इंडिया में, clear, it is light, आप सब बच्चों को aluminium के बारे में पता है, ये light in weight होता है, इसमें जंग भी नहीं लगता, light, resistant to corrosion, a good conductor of heat है, malleable है, malleable, सभी बच्चे चानते हैं, आपने science में पढ़ा है, कि इसको हम पीट कर जो है, पतली-पतली जो चादर होती है, sheets है, उनमें इसको convert किया जा सकता है, and become strong when it is mixed with other metal, और बहुत strong हो जाता है, जब इसको दूसरी metals के साथ mix कर दिया जाता है, clear, aluminium smelting plants in India are located in Odisha, West Bengal, Kerala, Uttar Pradesh, Chattisgarh, Maharashtra, Tamil Nadu, इन सब में ये, जो है, क्या है, मिलता है, ठीके, यहाँ पर इसकी सबसे ज़्यादा आप कह सकती हो कि सबसे ज़्यादा जो concentration है, वो यहाँ पर इसकी मिलती है, और इसकी use जो है, हम देख सकते हैं कि aeroplane बनाने में है, utensils बनते हैं, wires बनती हैं, तो और यह एक आप कह सकती हो कि विकल्प के रूप में भी इसका use किया जाता है, जो steel है, उसकी जगे पर तामबा है, जिंक है, उसकी जगे पर भी इसका ज्यादा तर use है, वो किया जाता है, now, two key need area for the establishment of this industry are, that is the, क्या reason है, clear, इसके आप कह सकते हो, कि aluminium जो smelting है, उसके लिए भी इस main जो आप कह सकते हो, कि need है, इस industry के लिए, वो है, uninterrupted power supply, यानि power supply वो लगातार चाहिए, and availability of cheap raw material, cheap raw material की availability वो important है, ठीक है, अब यहाँ पर दो question दिये गए है, write a short note on importance of aluminium smelting industry, and iron and ore industry in India is fully non-developed, explain the reason, first है, write a note on the importance of aluminium industry, क्या importance है, so largest aluminium smelting industry in India, second most important metal purification industry, ठीक है, second eight is lightweight, corrosion resistant, and a good conductor of heat, it is malleable है, can be made more rigid by mixing other metals, rigid या hard, इसको कर सकते हो, number fourth, it is used in door, windows, aircraft, manufacturing, packing, medical industry, utensils making, in some में इसका use किया जाता है, next देखे, explain the reason for not fully developed iron and steel industry in India, the reason explain करने है, for not fully developed iron and steel industry, answer हैगा, high cost and limited availability of cooking coal, second है, low labor productivity, third है, regular supply of energy, and fourth है, under developed infrastructure, तो यह इसमें आप reason लिख देंगे, तो यह थी students आपकी आज की बच्चों SST की वाक्षीट, I hope सभी students को clear है, कोई भी doubt है, तो आप पोच सकते हो, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कर दीजिए, share कर दीजिए, और चैनल को subscribe कर लीजिए, so thanks for watching, मिलते हैं next वीडियो में, next वाक्षीट के साथ, take care students, bye bye,